हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं manish shankar tiwari और आप लोग देखना शुरू कर चुके हैं e-classes by manish sir. हम लोग पढ़ रहे हैं सामाजिक विज्ञान और सामाजिक विज्ञान विषय में अभी आप लोगों ने Pre Board का एग्ज़ाम दिया होगा। Pre Board का क्वेश्चन पेपर डेफिनेटली आप लोगों का बहुत ही शानदार क्वेश्चन पेपर आया था। आपकी सुविधा के लिए इस क्वेश्चन पेपर का मॉडल आंसर लेकर मैं आया हूं। तो चलिए बगैर किसी लाग लपेट के सीधे हम पहुंचते हैं क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन पर, मतलब मॉडल आंसर को देखते हैं। चलिए, कक्षा दसवीं के लिए Pre Board का एग्ज़ाम हमारा हो चुका है और ये एग्ज़ाम जो था आपका 27 जनवरी को दोपहर 12 बजे से 3 बजे के बीच में होना था। तो इसका क्वेश्चन पेपर इस तरह से आप लोगों के सामने आया। 80 अंक का क्वेश्चन पेपर है ये और इसको आप लोगों ने सारा जो निर्देश है वो पढ़ लिया होगा। ये मान के चलिए कि आपका फाइनल एग्ज़ाम बोर्ड एग्ज़ाम के पहले आपकी बोर्ड एग्ज़ाम देने की रिहर्सल कंप्लीट हो गई है। तो ये सारे निर्देश क्वेश्चन पेपर्स में दिए हैं, इनको आप लोगों ने देख लिए होंगे। अब हम सीधे पहुंचते हैं इस क्वेश्चन पेपर के मॉडल आंसर पर। यहाँ पर आते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं सही विकल्प चुनिए। निम्नलिखित में से ज्वारीय ऊर्जा किस प्रकार का संसाधन नहीं है? प्रश्न को अच्छे से समझिएगा। पूछा जा रहा है ज्वारीय ऊर्जा के बारे में और ज्वारीय ऊर्जा जो है वह कहाँ उठती है? समुद्र में, उसकी लहरों में रहती है। समुद्र का पानी बहुत ऊंची ऊंची लहरों के रूप में आता है, उसको हम ज्वारीय ऊर्जा के रूप में संचित करते हैं और यह ऊर्जा पुनः पूर्ति योग्य है, मानवकृत नहीं है। यह उत्तर सही आएगा, मानवकृत नहीं है। अजैव ऊर्जा है, ये भी सही है। अचक्रीय ऊर्जा है, ये भी सही है। इसके बाद हम देखते हैं पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण अधिक सिंचाई। राष्ट्रवाद को चित्रों के माध्यम से दर्शाने वाला फ्रांसीसी कलाकार कौन था? तो आपको मैंने बताया था कि हमारे यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय जो अध्याय आरंभ होता है वो इनके ही चित्रों से आरंभ होता है। इनके चार चित्रों की एक सीरीज थी जो राष्ट्रवाद के बारे में दर्शाती थी और उन महोदय का नाम था फ्रेडरिक शार्यू। इसके बाद हम अगले क्वेश्चन पर आते हैं। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान वीर सेनानी भगत सिंह ने कौन सा प्रसिद्ध नारा दिया था? तो दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस का था, करो या मरो का नारा महात्मा गांधी का था, इंकलाब जिंदाबाद ये नारा सरदार भगत सिंह के द्वारा दिया गया था। स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह नारा बाल गंगाधर तिलक का था। इनमें से लोकमत के मार्ग में कौन बाधा है? जब बात क्वेश्चन देखो थोड़ा सा घुमा के देते हैं। लोकमत आप अखबार का नाम भी समझ सकते हैं कि एक अखबार नाम लोकमत नाम का एक अखबार भी आता है, तो आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो। लोकमत का तात्पर्य लोकतंत्र से ही है और लोकतंत्र की मार्ग में सबसे बड़ी बाधा हमारे इस ऑब्जेक्टिव वाले क्वेश्चन के अनुसार जातिवाद है। शिक्षा, स्वतंत्रता और जागरूकता तो उसके मार्ग में बाधा हो ही नहीं सकते, जातिवाद बड़ी बाधा है। घरेलू बाजार में बहुराष्ट्रीय कंपनियों का प्रवेश किसके लिए हानिकारक साबित हो सकता है? सभी बड़े पैमाने पर उत्पादक? नहीं नहीं, क्योंकि बहुराष्ट्रीय कंपनियां जो है बहुत सारे बड़े पैमाने पर जो उत्पादक होते हैं उनसे कच्चा माल भी खरीद लेते हैं, कई बार बड़े प्रोडक्ट के कुछ सब प्रोडक्ट्स बनते हैं उनको भी खरीदते हैं और कई बार इन कंपनियों को भी खरीद लेते हैं, तो ये प्रभावित नहीं होते हैं। इसके बाद सभी घरेलू उत्पादक बिल्कुल नहीं, सभी घरेलू उत्पादक भी प्रभावित नहीं होते हैं, सभी उत्पादक का तो सवाल ही नहीं उठता, सभी छोटे पैमाने के उत्पादक उत्तर सही आएगा। इसके बाद हम आते हैं भारत में सघन वन क्षेत्र कितने प्रतिशत पर है, तो 12.4% भाग पर सघन वन क्षेत्र है, जबकि खुला वन और मैंग्रोव वन की स्थिति आपकी स्क्रीन पर यह दिख रही है। जिला मार्ग की सड़कों का निर्माण व रखरखाव खाली स्थान के द्वारा किया जाता है, इसका उत्तर आएगा जिला परिषद। पूर्ण स्वतंत्रता का प्रस्ताव खाली स्थान में पारित हुआ 26 जनवरी 1930 को। आपको याद होगा दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में पंडित जवाहरलाल नेहरू भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने, अधिवेशन लाहौर में हुआ और यहीं पर पूर्ण स्वाधीनता यानी पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित करने के बाद लाहौर में रावी नदी के तट पर स्वतंत्रता दिवस मनाने का कार्य किया गया था। छपाई के लिए कंपोज करने वाले व्यक्ति को कंपोजिटर कहते हैं। भारत में वर्तमान पंचायती राज व्यवस्था तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा की गई है। इसके बाद हम आते हैं 2011 की जनगणना के अनुसार महिला साक्षरता की दर 64.6% है। आईएसआई खाली स्थान का सुरक्षा चिन्ह है, औद्योगिक उत्पादों की गुणवत्ता का सुरक्षा चिन्ह यह है। सही जोड़ी बनाइए। स्टेपलर ऊन को छांटने वाले को बोलते हैं हम, फुलर चुन्नटों से कपड़े समेटने वाला, सिंगली समुदाय श्रीलंका में पाया जाता है। फेडेकोर संगठन बोलीविया में जल युद्ध के लिए जनता का समर्थन करने वाला संग, एक जनता का समर्थन करने वाला एक संगठन था। अलोकतांत्रिक देश चीन है। सूती वस्त्र उद्योग का जो जो प्रमुख केंद्र है भारत में वह अहमदाबाद है। इसके बाद अगले क्वेश्चन पर आते हैं हम। एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो मरुस्थलीय मृदा का रंग कैसा होता है? मरुस्थलीय मृदा का रंग धूसर होता है। सिंहों का प्राकृतिक आवास स्थल बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेन एग्जाम में भी आ सकता है ये। गुजरात के गिर में ये पाया जाता है। जॉलवेराइन जर्मन व्यापार शुल्क संघ था, आपको याद होगा कि किस तरह से एक स्थान से दूसरे स्थान पर जब जाते थे तो मेजरमेंट बदल जाता था, यूनिट्स बदल जाती थी, रुपए के भाव बदल जाते थे। तो जॉलवेराइन नाम की संस्था का गठन प्रशिया के नेतृत्व में किया गया था। यह एक व्यापार शुल्क संघ था जिसने सारे लोगों को एक जैसी शुल्क व्यवस्था और इकाई व्यवस्था के अंतर्गत संगठित किया हुआ था। इसके बाद कॉर्न लॉ की बात करते हैं हम, तो ब्रिटिश सरकार ने बड़े भूमि स्वामियों के दबाव में मक्का, जो भुट्टा होता है ना, वो मक्का के आयात पर पाबंदी लगा दी थी और जिन कानूनों के सहारे ये पाबंदी लगाई गई थी उसी कानून को कॉर्न लॉ कहते हैं। यूरोपीय संघ का मुख्यालय ब्रसेल्स की राजधानी बेल्जियम में है। आपको याद होगा कि ब्रसेल्स में 80% फ्रेंच और 20% डच रहते थे, जबकि पूरे बेल्जियम में उल्टा था इसका। इसके बावजूद भी वहाँ पर कितने अच्छे तरीके से वहाँ के लोगों ने सत्ता में साझेदारी की थी और ब्रसेल्स एक आदर्श के रूप में उभरा था और इसीलिए वहाँ पर यूरोपीय संघ का मुख्यालय बनाया गया। शपथ पत्र से क्या आशय है? शपथ पत्र एक हलफनामा की तरह होता है जिसमें तथ्यों को लिखित रूप में देना होता है। यह एक कानूनी दस्तावेज होता है। भारत का सबसे अधिक साक्षर राज्य केरल है। महासागर का जल खारा होता है या नहीं होता है, सत्य असत्य में बताना है हमको। तो अलवणीय मतलब खारा नहीं होता है तो असत्य भी है, ये तो खारा होता है। इसके बाद में मार्टिन लूथर प्रोटेस्टेंट धर्म सुधारक थे, नहीं, ये कैथोलिक धर्म सुधारक थे, यह भी असत्य होगा। ईसाई धर्म की शाखाएं कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट में विभाजित हैं, सत्य है। कैथोलिक है, प्रोटेस्टेंट्स है, आर्थोडॉक्स है, तमाम तरह की संप्रदाय हैं। भारतीय स्टेट बैंक करेंसी नोट जारी करता है, बिल्कुल नहीं। करेंसी नोट भारतीय स्टेट बैंक नहीं जारी करता, भारतीय रिजर्व बैंक जारी करता है। सेवा क्षेत्र अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र है, नहीं, तृतीयक क्षेत्र को सेवा क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। इसके बाद अंतिम सत्यासत्य, चाय की झाड़ियों को उगाने के लिए वर्ष भर कोष्ण, नम और पाला रहित जलवायु की आवश्यकता पड़ती है, यह सत्य है। अब दो दो नंबर के क्वेश्चन में हम देखते हैं कि संसाधनों के अति दोहन से उत्पन्न हुई कोई दो समस्याएं आप लोग लिख सकते हैं कि संसाधनों का बेतरतीब दोहन करते हैं तो उससे क्या होता है। सबसे पहले तो संसाधनों का दोहन होता ही है, मतलब प्राकृतिक रूप से संसाधन ना तो कम समय में प्राप्त किए जा सकते हैं, ना ही हम दोबारा उनको मानवीय रूप से तैयार कर सकते हैं। तो डेफिनेटली संसाधनों का खात्मा जो है वो पहला नुकसान होता है, हमारी पहली समस्या होती है। और दूसरी समस्या पारिस्थितिकी तंत्र, हमारा इकोसिस्टम बिगड़ जाता है। इसके बाद एजेंडा 21 क्या है, तो आपको पता है कि रियो डी जेनेरो में उन्नीस सौ बानवे में संयुक्त राष्ट्र संघ का एक पर्यावरण एवं विकास के मुद्दे पर सम्मेलन हुआ था। उस सम्मेलन को पृथ्वी सम्मेलन के नाम से बुलाया जाता है और इस सम्मेलन में निर्णय लिया गया था, सभी राष्ट्र अध्यक्षों ने मिलकर के एजेंडा घोषित किया था कि प्राकृतिक संतुलन को बनाए रखने के लिए पर्यावरण के प्रदूषण को रोकना है और सतत विकास का यानी धारणीय विकास का रास्ता अपनाना है। और इसी घोषणा को एजेंडा 21 कहा गया और ये बोला गया कि 21वीं शताब्दी में देश की जितनी भी सरकारें हैं विश्व भर में, वे सारे लोग अपने स्थानीय निकायों तक इस एजेंडे को लेकर जाएं। जैव विविधता किसे कहते हैं?
प्राकृतिक रूप से जीव जंतुओं, पालतू हों या जंगली हों, और पेड़ पौधों की विभिन्न प्रकार की प्रजातियों को मिला करके जो बहुलता होती है उसको हम बोलते हैं जैव विविधता। इसका अन्य उत्तर इस तरह से भी आप लिख सकते हैं। इसके बाद इसका अगला क्वेश्चन, आरक्षित वन किसे कहते हैं? आरक्षित वन वे वन जिनमें इमारती लकड़ी तथा वन उत्पादों को प्राप्त करने के लिए स्थायी रूप से उनको सुरक्षित रखा जाता है। यहाँ पर पशुचारण की अनुमति नहीं होती है। जूट को सुनहरा रेशा क्यों कहते हैं? इसलिए कहते हैं क्योंकि यह चमकीले सुनहरे रंग का होता है। रबी और खरीफ की फसल में दो अंतर, आपको समय के अंतर लिख सकते हैं आप लोग इसमें। एक तो इस तरह से लिख सकते हैं कि फसल का समय कब बोया जाता है, इसकी बुवाई जो होती है वह अक्टूबर से दिसंबर में और कटाई मार्च से अप्रैल में होती है। जबकि खरीफ की फसल की बुवाई क्या होती है, जुलाई में होती है और कटाई सितंबर अक्टूबर में ही हो जाती है। उदाहरण ये दिए हुए हैं। औद्योगिक क्रांति से क्या आशय है, जॉबर मजदूरों पर किस तरह नियंत्रण रखते थे, इन प्रश्नों के उत्तर आप लोगों ने डेफिनेटली बहुत अच्छे से लिखा होगा। पंचांग किसे कहते हैं, गैली किसे कहते हैं, ये questions to the point question हैं। इनको आप लोग एज पॉइंट के हिसाब से आप लोग नोट कर लीजिएगा और याद कर लीजिएगा। परीक्षा आसान, इतिहास में इनके उत्तर बहुत अच्छे से दिए गए हैं। इसके बाद हम कुछ कोई महत्वपूर्ण प्रश्न आ रहा है क्या, ये तानाशाही सरकार की संक्षिप्त व्याख्या कीजिए। आपको मालूम नहीं भी मालूम है तो तानाशाही सरकार के बारे में आपको लिखना हो तो बहुत अराजकतापूर्ण एक व्यक्ति विशेष की शासन व्यवस्था को जो किसी की के मतलब जो किसी की बात ना सुने, जो किसी के जो किसी को कुछ ना समझे, ऐसी सरकार चलाने वाली चलाने वाला व्यक्ति कहलाता है तानाशाह और उसकी सरकार को बोलते हैं तानाशाही सरकार। लोकतंत्र की दो विशेषताएं बताइए। लोकतंत्र में नागरिकों का सम्मान बढ़ता है, गलतियों को सुधारने की गुंजाइश होती है। तमाम सौ डेढ़ सौ विशेषताएं, कोई दो तो लिखना आप लोगों के लिए बहुत आसान है। इसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं तो ये छोटे छोटे क्वेश्चन हैं, इनमें कोई दो लिख दीजिएगा आप लोग उनके आंसर। और उपभोक्ता जागरूकता से क्या तात्पर्य है, उपभोक्ता शोषण से बचने के दो उपाय लिखिए। उपभोक्ता पहली चीज़ तो किसे कहते हैं, वह व्यक्ति समाज का या वह व्यक्ति या वह वह व्यक्ति या वे लोग जो वस्तुओं और सेवाओं को अंतिम रूप से उपभोग करते हैं वे उपभोक्ता कहलाते हैं। और उन उपभोक्ताओं को ठगी का शिकार ना होना पड़े, उन उपभोक्ताओं को कालाबाजारी का शिकार ना होना पड़े, इस विषय के लिए उनकी अंदर जागरूकता पैदा करना उपभोक्ता जागरूकता कहलाता है। और इन उपभोक्ताओं को शोषण से बचाना है तो पहला उपाय ये होगा कि कोई भी सामान खरीदो तो रसीद हासिल करो और स्टैंडर्ड माने मानकीकृत I S I mark, egg mark, hall mark के चिन्ह लगी हुई वस्तुएं खरीदो। साथ में उपभोक्ता शिक्षा की जानकारी होना चाहिए उनको। इस तरह से क्वेश्चंस आप सॉल्व करेंगे। धात्विक अधात्विक खनिजों में अंतर, आप इस बात को विशेष ध्यान रखिए, परीक्षा में जब भी अंतर लिखने को आता है तो आपको अंतर इसी तरह से लिखना पड़ेगा, एक तरफ धात्विक खनिज, एक तरफ अधात्विक खनिज, और फिर इन अंतरों को अलग-अलग दिखाना पड़ेगा, तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे। इसके पहले भी रबी और खरीफ के फसलों में जो अंतर पूछा गया था उसको आप देखिए, ये देखिए यहाँ पर भी हमने इसी तरह से लिखा है, एक तरफ रबी एक तरफ खरीफ, और अलग-अलग अंतर उसमें दिखाने के प्रयास हमने किए हैं। जब आप इस तरह से करते हैं तो आपको पूरे पूरे अंक मिलते हैं। इसके बाद हम आगे क्वेश्चंस पढ़ते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में बुनकरों की निगरानी के लिए गुमास्ता क्यों रखा, ये सारे क्वेश्चंस, इनके आंसर आप पीडीएफ के रूप में लिंक में दिए हुए हैं, उसको क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। भारत में सीमा मानचित्र में इन चीज़ों को दर्शाना है, सिंगरौली, कलपक्कम, तारापुर, बैलाडीला, छोटा नागपुर का पठार, अंकलेश्वर, रानीगंज, विजयपुर, तो इनको इस तरह से आप दिखा सकते हैं। ये जलियांवाला बाग हत्याकांड की रिपोर्ट और ये इस तरह से पूरा क्वेश्चन पेपर आपके सामने से मॉडल आंसर के रूप में गुजर गया है। और आपको इसके मॉडल आंसर की यदि पीडीएफ कॉपी चाहिए है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक पर क्लिक करना होगा और उसको डाउनलोड करने के बाद आप अपने क्वेश्चन पेपर को बहुत अच्छे से मिला सकते हैं। तो चलिए ठीक है, आप लोगों के लिए वार्षिक परीक्षा के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं और बहुत जल्दी अब हम नई सीरीज शुरू करने वाले हैं आप लोगों की तैयारी के लिए। मैं कोशिश कर रहा हूं कि एक एक नंबर के, दो दो नंबर के, तीन तीन नंबर के और चार चार नंबर के एक slot wise questions, important questions आप लोगों के लिए बना कर लेने के प्रयास करूंगा, लेकिन उनको सॉल्यूशन के लिए हम थोड़ा सा मनोरंजक तरीके से उनको हल करेंगे। यह प्रयास e-classes by manish sir का होगा। तब तक आप लोग देखते रहिए e-classes by manish sir और मुझे इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।